हेई गाईज वल्काम बाक टो आवर चानल फिटेसें राइस्टाइल सो गाईज बहुत दिनों से ये वीडियो वेट कर रहेते हैं सब लोग बोल रहेते हैं दीदी होम टूर दो मेरा घर बड़ा है बड़ा एज इन मॉंबाई के इसाप से काफी बड़ा है अगर आप नौर्ट से देख रहे हो तो आप लोगों को पता होगा मॉंबाई के घर आप लोगों को तो बहुत ही छोटे लगते हैं और मॉंबाई के इसाप से मेरा घर काफी बड़ा है तो भी एचके का फ्लाट है मेरा मैं कहा रहती हूँ exactly वह तो मैं आपको बताने सकती वैसे तो काफी लोग उनको पता चल चुका है जो मेरे एरिया में नियर भाई रहते हूँ वह बहुत जन मुझे कमेंट करते है डीम करते है तो प्लीज अगर आपको पता है तो इस वीडियो के निचे कमेंट करके मेरा real address मत देना इंस्टाग्राम पर बात करेंगे अगर आप मेरे एरिया मेरे तो ज़रूर मैं आपसे मिलूंगी बट नीचे प्लीज दिस्क्लोज मत करो एरिया अगर आप जानते हो तो anyways कहा रहती हूं वह तो नहीं बता सकती because of security purposes बस मैं आपको इतना बता सकती हूं कि मेरा जो बिल्डिंग है मेरा जो complex है वो इंडिया जो बिल्डर है उनके अंडर आता है मतलब उनका construction है तो आप google कर सकते हो बहुत ही बड़ा hint में आपको दे दिया है आप बड़ा है एक वीडियो में नहीं हो पाएगा तो आपको आज सरिफ हॉल दिखाने वाल जो दिखाने वाल जो जो जाओं के अंडर की तरफ जाओं मेरे घर में बड़ा है वो मैं अपसाथ मेरे शेयर करने वाली हूं अज संदे है तो योगेश भी घर पर तो थोड़ी सी बाते हम योगेश से करते है द Fail वाटता है तो चाले Alright ili य मैं पाराथी नाधना ये पाराते वागी नहीं में आप सब्सरोगा तो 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 नहीं कैसे और कि तूर इन इन्स wipe पर पास और तो शुरू करें हमारा हॉल रूम टूर बोडी बाद में दिखाए चलो स्टार्ट करो जल्दी चलो पिर काना काईंगे साथ में अजी हैंजी मेरा डिनर हो चुका है तो यहां से हम होते हैं एंटर तो यहां से हम दर्वाजा है और यहां से मेरा हॉल चालो होता है काफी बड़ा सोफा है मेरा 123456 सिक्स सीटर का हमारा सोफा है और बीच में आता है हमारा टीपॉय और निचे हमारा है कार्पिट जो चेंज होता रहता है यह पास दो तीन ऐसे रग्स है सेम जो मैंने मिश से लिए हैं यह वाल की तरफ चलते हैं पहले यहां है मेरे बबाजी इनकी भीनातों मैं को बहुत अधूरा लगता है सबसे पहले मैंने यह पर चैस के था गोल्डन टेंपल का फ्रे में हमारा हम बहुत जल्दी आने वाले बाबाजी हम बहुत जल्दी आने वाले अप यहां पर छोटा सा हमारा डेकॉरेशन वाला एरिया है तो यह मैंने मेशु से मंगवा या था मुझे बट आंटिक और अच्छा लगा था एसे 3 का सेट है पीछे भी एक है यह हमारे टीवी का रिमोट है यह दो सेंटेट कैंडल्स मैंने रखी है यह मेरा एक अर्टिविशनल डेकोरेशन है प्लान जैसा और यह जो है आजकल जो बॉटल्स चलिए ना फेरी लाइट की काच की वह है और यह लव लाइट है और यह जो दो आपको दिख रहे हैं यह जो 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 आपको पता चलेगा तो हमारा चोट सा डेकोरेशन वाला एरिया है यह पर हमें एक ग्लास दिया तो यह पर एक एरिया मिल गया एक बॉटल जो हम यह लेक्वाट जो लेक्या थे अच्छी लग रही हो दो तीन चारे से चोटे-चोटे हमना अर्टिशल प्ला प्लांस रखे है और यह है गोल्डन टेंपल का अम्रित की बॉटल जो मैं घर पर यूज करती हूँ तो मैंने नस्दीगी रखी है सामने तो इस तरह से हमारा जो हॉल है उसका यह एक एरिया दिखता है तो देखो ऐसे है ओके या तो उसके बार में आपको तो से टेबल बत है और यहां से जो डोर आता है हमारे घर का उसके पीछे मैंने लगाया एक की स्टांड जो मैं गोगा से लाइती अगें यह सिंगल वूट का बना हुआ है और बेल वाला चाबी क्योंकि गुमना जाए तो यह फिर उसके बाद में यहां पर सीव सामने हमारा टीवी आ जाता तीन ड्राउर जैनी से ओपन है बट काउं चल जाता है तो इस तरह से है हमारा टीवी का सिटिंग के ऑपसिट में यह है मेरा फेवरेट पार्ट यह कर्टन मुझे बहुत बहुत जादा परसंद है मैंने यह आमजोन से मंगाय थे या फ्लिपकार्ट से मंगाय थे शायद इ इस तरह से मैंने सब अलग-अलग मंगाय थे बट मेंको लखी लिए एक अच्छा पेर मिल गया था तो यह लागुप सिल्वरिश कलर का है आश कलर बोल सकते हो प्लेन इसमें भी ब्लू और आश और ग्रीन कॉंबिनेशन है और आप देखो मेरा सोफा और जो यह है पर्दा इस तरह से मेरा विंडो कॉर्टिन्स है और मैंने यहां लगाया है ड्रीम कैचर और यह जो हवा के साथ बज़ती ना बेल्स विंशिट बोलते है इस तरह से मेरा यह दिखता है विंडो तो यह आता है इस तरह से व्यू जो आपने इंस्टाग्राम पर काफी बार देखा है एंड यह कॉर्णर आता है मेरे हॉल में एक यह है मेरा बड़ा सा ट्राइपोड जो मैं यूस करती हूँ बट मोस्टली यहां पर रहता है अज डेकोरेशन मतलब मैं यूट्यूबर हूँ तो यह मेरी लाइफ से बहुत जुरा हुआ है एक कॉर्णर मैंने बनाया है यहां इसके उपर यह मैंने लगवाया है एक बहु बहु पैटन कुछ तो बोलते है इसको वॉल का तो यह मैंने अमेजॉन से लिया है हा मुझे इसका यादे मेन अमेजॉन से लिया है और दो अर्टिशल फ्रावर्स और बीच में मेरे साई बाबा और पीछे एक प्लांट है हमारा उसका यह करटन जाता है जो मैंने इस तरह से करगे रखा कि कि वो नीचे जाते है बहुत जादा नहीं तो यह हमारी बहुत ही सिंपल सी राउंड वाच जो मैंने एपीएम सी मार्किट से ली थी इंदे को टाइम के और और मेकप शूट कर रहे हो तो यह और महाराज ह मैं लापटप आप देख रहे हो मैं mostly यहां बैटके में रेडिटिंग और स्क्रिप्टिंग और प्रोड़क्ट प्रमोशन का राइटिंग सब डीटेल्स यहां में करती हूँ और वहां सब वायर्स है इसकी चार्जिंग इसकी और कैमरा की यह प्लग है यह पर नस्दीक मे तो हम यहां पर ही बैट के डिनर लंज भी कर लेता है और काम के लिए वह वैसे दो ही चैर्स यूज होती है नहीं तो जब भी कोई आता है तो हम इसे आगे कर लेते हैं और वह दो चैर्स भी यूज हो जाती है तो इत्दम छोटु सा हमारा फॉर सीटर का डाइनिंग टेब यह आपको दिख रहा है मुझे अक्चुली ऊपर एक स्पेशल ऐसे फोकस लाइट लगानी है टाकी के लिए पता है लाइट में भी क्लियर दीखे हमारा यह बॉल आट एंड हमें गौतम बुद्धा से बहुत अधा पीस मिलता है बहुत पॉजिटिविटी है और सब लोग घर का यह important part है तो यह corner all together ऐसा दिखता है यहां हमारी एक टूब लाइट यहां हमारी दो टूब लाइट यह जो होता है ना अगर बाइचांस फायर पकड़ ले तो उसके लिए तो इस तरह से यहां एक छुट सब बल्ब हैं यह सबसे में यार में कैसे बूल जाती हूं यह है मेरा जुम्बर यह हमने खरीदा था वाशी के APMC मार्केट से और हम वाशी में बिल्कुल नहीं रहते हैं बढ़ हमने शॉपिंग कीती वहाँ से यह ओफ वाइट लाइट आती है वाइट एक्चुली है और यह वाँम लाइट और यह पार्टी वाइट हाँ यह हमारी पा यह हमारा छोटू सा हॉल रूम जो आई होप आपको अच्छा लगा होगा कि अच्छा रूम को आपको अच्छा रूम जो पिल्कुली है जाएट तेर नहीं होगा ने खिका एच्छा रूम रूम है है और यह उस्तर का है तो दोल तो कुल्रिटम पंजाबी कि लिख लीए तो ये इस हमारा छुट्टू सा श्रिफ्ट हो के हाँ पे तो धीरे चर्टीजे खरीदेंगे मैं अचुली कुछ साइड कॉर्नर धूंडारी हूँ जापे ड्राइपोड पड़ा था नौहाँ पर कुछ तभी टेबल कॉर्नर धूंडारी हूं ताकि घर चुट्टप सामान जो है मैं उसमें रग पाऊं सेफली क्योंकि बहुत अभी तो हमने क्लीनिंग की है थोड़ी बहुत चीजे बहुत मैसी हो जाती है यूस डेली बेसिज में यूस करके तो इसे कुछ साइड कॉर्नर चाहती हूं जिस पे ड्रॉर्स हो चाल पा जिसमें मैं स्टोर कर स्टुंभी मैं उसले 1 तो 5 आफ पराथ बहुत बढ बानाथ प्राला.. मैंसा और देया रुटम तो आफ तो मैं चलती हूं जेन पाराथा बनाती हूं और बनांसे क्यों सब्सक् tiene aking अट वह बना टार सकता है हापा, जास पिछन Expedition 215 00angel का... आपके suggestions हमें दो so यहां मेरे पराठी की तयारिया है यह देखो यह गोबी है जो मैंने उसको कद्दू कस किया है इसमें तीन चार चीज़ा आड़ किया अगर प्रॉपर रेसे पिछी है तो मुझे कमेंट करके बताना तो ममी ने मुझे बोलता कि आज दो रोटियों के बीच में जो होता है दो पुफुलकों के बीच में जो पराठा बनता है वो वाला बनाना तो आज मैंने सुबा भी बनाया था और अभी आपके सामने भी भी बना रही हूँ तो यह मेरी एक रोटी बेल के अलड़ी रखी है दूसरी रोटी बेल गई दी अभी मैं ऐसे फिल कर रही हूँ उसमें गोबी एवी ची यह कि लाइट ची यह लाइट लाइट गोबी में क्या एखा हो ना अच्छा सा तो इस तरह से मैंने गोबी भर लिया है और जो मैंने दूसरी रोटी बेल के रखी थी वो उसके उपर मैं ऐसे सेट करूँगी और मुझे इसे कॉर्णर्स को फ्रेस करना है आप लोगों को दो पता ही होगा यह वाला पर मेरे लिए न्यू था यह वाला बट यह आलू वाले से बहुत बेटर बना है इंस्टाग्राम पर पोल किया उस पर मैं जीत गई तो इस तरह से सूखा आटा मैं अच्छे से लगा लूँगी और नॉम्मिल बेलना है इसको की करो है ऐसे एसी कर दो यार जीव सुखा तो कितनी अच्छी भने थी और यह थी मैं लगता यह इसने पानी छोड़ दिया आप सॉल था था नं उसमें तो बजे लगता उसमें लगता है उसमें यह ले हो गया है अशी साइज इसे बहुत नह था यह तो दोना साइट था अ एक शेट यार इसे फिल पास के बाद किया क्या करो इसे फेल हो गए भूल नहीं यार फेल नहीं हो यह मैं आपको इंस्टाग्राम का दिखा दूँगी चाहिए तो दाल दो इसे दाल दो ओए जिए अपा यह पराटे अपरी आगे संब्लू भार सही भंगागे खाई नहीं में इस उपर इतना स्वाद की लगा है यह मुम्मी आज जाएंगे पराटे मानेज़ वह यह जिस्ट मानेज़ तो गाइस मैं रेडी हूँ टेक टू के लिए अक्चुली मैं को क्या लग रहा है कि मैंने तो आपिस तूटे तो यह मैं बेल देती हूँ फिर आपको दिखाती हूँ क्या हूँ आगे का तो मैंने दो फुल्के तो बना लिए वापिस से मैं कर रहे हूँ एक बहुत हाड काम मेरी इज़त प्याय योगिश्ट क्यामरा चालो करी कि फेलो गई मैं सबको लगा जिल्दी आओ अगर आप कुकिंग में मदद करते हूँ तो जिन्दगी की बात दी क्या थी है ना तो फिर आप भी बोले आपने बना था मैं को लगा यह भी पटेगा क्योंकि वो गोबी ने नमक के वज़े से और मिर्ची के वज़े से पानी छोड़ दिया है अम्चूर भ नहीं बना नहीं नहीं फोटेगा है मेरे ली अच्छा है देखो फ्रिज में रखा पांच मिनट देखो कैसे हो गई आटा मैं वही बोल रहा था पॉट सॉफ्ट हो गया था तो चिपक गया था मतलब कुमारी पोल गलती है हांजी गलती मेरी थी कि मैंने भाग रोगा था द पास होगे अच्छी तरह से उख और इस बर तेरा वह भी छोटा है साइज है इदम पॉफेक्ट है वी देखो थोड़ा सा ना गीला पन है तो मुझी यह उठाने में देखो इस तरह से तकलिफ तो होने माली है बच्छ सुबा तो ऐसा कुछ नहीं हो आता इद्ली बड़ा बन गया बड़ा बन गया बची के ना सब समझ पा रहे ना प्रॉब्लम पराटा में दूड़ा उस पराटे का हाल ऐसा है वे तो फिर भी बहुत बेटर है यह खा पाऊंगे आप खालो गया जी खालूंगा या मेरे बीवी ने तरह प्यार से बनाया मेरे ल प्रॉमांचिक हो गए जो बेट जाओ जो चलो बलेके आप बेच जाओ जो पसीना रेक रहे हूं इतनी जाधा कर्मी कि चननने का मन ने करता है उसके विच में पराटे बना के देती हूं फिर भी बोला जाता है कि अच्छ नहीं है तो क्या करोगी तो कैसा लगा सज बता हो अब भी खाया गी देख भी अच्छ जाओ प्रफेक्ट कर देखो इस बर मैंने आठा तुम वह गर्ड़ा क्यों फोकस कर रहे हूं इस पर धान मत बोल रहा हु नहीं है तुम मुल्टा थे रहे हुग हों ग लगा हुगा इस बार मैं अच्छ प्र बनाया है मैंने बदा जा कि आपका पर दून लिए इस बार मेरा मेन मोटिफ वो क्लियर हो गया जल्दी दसो किन जाया सूख मार कि खाना जप्रास और एक गश्वर्ण गया मजा गया दोंट गो अन्ड प्रेसंटेशन गो उन्द फिल्इंग्स बहुत जादा पील से बना तुम्में और में पील कर बादा चालो चलो खालो खालो तो यह गईस आज का बलॉग यही बेंट करती हो आपको इस चोटु सब्लॉग मारा अच्छा लगा होगा हमें तो इसे कुटिंग शेर की हमारा हॉल्रूम टो शेर किया और हमाय थोड़ा ब ब्लॉग के साथ बहुत ही जल्दी योगश इंजोई कर रहे हैं अपना डिनर मैं अब चेंज कर लूँगी क्योंकि मैं बहुत जादा पसीने से चिप चिप कर रही हूँ तो अब पीचे शावर लेकर आई थी वीडियो शूट करने के पहले अब वापिस जाकर मैं शावर देलूँगी दाट सिप गाई आपको अच्छा लगा है बाई ठेक खेर आई लाव यू आज मेरा सिक्ष्ट देथा इंटिमेटर फस्टिक डाइट का यह इस तरह से मैं दिख रही हूँ रिजल्स तो ऐस सच इतनी जल्दी आएंगे नी बट मेरको अंतर से युना हैपी फ बात होगे योगेश ने भी आज गोवाली शर्ट पहनी है बहने भी गोवा में पहना था और उसके पाद मैं आज इधर पहन रहे हूँ सो बाई नाने जा रहे हूँ